तो जो है आज इस वीडियो में राजभाषा सहायक का जो भर्ती आई हुई है, आप उसका ऑनलाइन आवेदन कैसे करेंगे, मैं कंप्लीट प्रोसेस आपको बताने वाला हूँ step by step. और जो लोगों के मन में सवाल है इसके जो है क्वालिफिकेशन को लेकर, तो मैंने पहले भी कल एक वीडियो बनाया था जिसमें notification के बारे में डिटेल से चर्चा करी थी। और अभी भी आप लोगों को बता रहा हूं कि आप सिंपली अगर ग्रेजुएट है, आपने आपका कुछ भी संख्या हो, चाहे जैसे अगर आपने आर्ट्स से की हो, कॉमर्स से की हो, या फिर जो है आप साइंस से करी हो, तो आप जो है इसके लिए एलिजिबल हैं और फ्रेशर कैंडिडेट एलिजिबल है, तो आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। तो जैसे कि मैंने कल बताया था कि आपका यहाँ जो है लिंक जो है ओपन होने लगेगा, तो सिंपली आप इसके official साइट पे आएंगे और इसका लिंक आपको जो है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और वहाँ से आपको teligram grup का भी लिंक मिलेगा, वहाँ से जाके जो है teligram grup पे ज्वाइन हो जाइए। और अगर चैनल पे पहली बार है इसरो से रिलेटेड अपडेट पाने के लिए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और साथ में जैसे ही टेक्निकल असिस्टेंट और जो है फिर technician b की भर्ती आती है तो सबसे पहले जो है मेरे चैनल के द्वारा बताया जाएगा। तो सबसे पहले आप यहाँ click here submit online application पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो एक न्यू पॉपअप खुलेगा और उसके बाद जो है आप सिंपली इस पे आ जाएंगे। आने के बाद है आप जैसे ही स्क्रॉल करके नीचे आएंगे तो यहाँ जो है आपको पोस्ट नंबर वन और टू करके मिल जाएगा। आप जौन सा पोस्ट के लिए जहाँ जो है एप्लीकेशन अपना आवेदन डालना चाहते हैं तो सिंपली उस पर क्लिक कर देंगे। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद जो है कुछ इस प्रकार से एप्लीकेशन फॉर्म ओपन होगा और यहाँ आप जो है अपना जेंडर सेलेक्ट कर लेंगे, जो भी जेंडर है। आप यहाँ जो है अपना नाम दे देंगे, आपका जो भी नाम है। और उसके बाद आप जो है मैरिड है, अनमैरिड है, यहाँ आप जो है सेलेक्ट कर लेंगे। अगर आप सिंगल है तो सिंगल क्लिक करेंगे, अगर आप विवाहित हैं तो फिर मैरिड क्लिक करेंगे। उसके बाद आपको यहाँ अपना कैटेगरी देना है, आप E W S, S C, S T या फिर जो है अनरिजर्व से आते हैं, जिससे भी आते हैं, आप यहाँ अपना कैटेगरी सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद जो है आपको फिजिकली हैंडीकेप अगर आप हैं तो सिलेक्ट करेंगे, नहीं तो नोट जो है एप्लीकेबल डाल देंगे। उसके बाद फिर जो है अगर आप एक्स सर्विस मैन हैं तो एक्स सर्विस मैन डालेंगे, बाकी ये सबको नो रहने देंगे और क्योंकि ये आप लोगों के लिए नहीं है। यहाँ जो है अगर आप कोई जो है गवर्नमेंट में कहीं वर्क कर रहे हैं तो आपके लिए आपको जो है एनओसी देना होगा, यानी नॉन ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट। अगर आप कहीं एम्प्लॉय हैं, कर्मचारी हैं, कहीं वर्क कर रहे हैं तो आप जो है यहाँ पे यस क्लिक करेंगे और उसके बाद जो है आपको एनओसी की डिटेल देनी होगी। और उसके बाद जब आप वहाँ जाएंगे स्किल टेस्ट के लिए तो आपको वो सर्टिफिकेट जो है लेके जाने होंगे। तो सिंपली आप लोग इस पर नो ही रहने दें। और उसके बाद जो है फिर अगर आप स्पोर्ट पर्सन है तो यहाँ यस करेंगे, नहीं तो नो कर देंगे। उसके बाद जो है अपना यहाँ फादर का नाम डालना है, आपकी जो भी फादर का नाम है।
उसके बाद जो आपको फ़ोटो अपलोड करना है। तो चलिए मैं एक स्टूडेंट का फॉर्म भर के बता देता हूँ। उसके बाद जो है आपको यहाँ फ़ोटो सेलेक्ट कर लेना है। आप यहाँ फ़ोटो देख सकते हैं, आपका जो फ़ोटो होना चाहिए पचास के बी साइज मैक्सिमम, यानी उसके अंदर ही होना चाहिए। इस पर क्लिक करके जो है आप अपना फ़ोटो का सिलेक्शन जो है कर लेंगे। जैसे ही आप फ़ोटो सिग्नेचर जो अपलोड कर देंगे उसके बाद जो है नेक्स्ट स्टेप पे क्लिक कर देंगे। यहाँ जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ जो है अपने एड्रेस डालने होंगे। यहाँ देख सकते हैं, यहाँ आपको अपने एड्रेस फिल करने होंगे और आपने जो फ़ोटो और सिग्नेचर फिल करी है यहाँ आपको नीचे में डिटेल्स आपने जो फॉर्म पहले स्टेप में किया है, आपको पांच स्टेप में जो है फॉर्म भरने हैं, सारा चीज़ आपका डिटेल जो है यहाँ दिखाएगा। उसके बाद आप एक बार चेक कर लेंगे। चेक करने के बाद जो है ऊपर का जो भी एड्रेस है आप वो सिलेक्ट कर लेंगे। जैसे आप अपना एड्रेस दे लेंगे जो भी आपका एड्रेस है। मैं आपको एक एग्जांपल के तौर पे ऐसे फॉर्म भर के दिखा रहा हूँ। आप जो है आपका जो भी एड्रेस है आप वही डालेंगे, आपका जो भी पिन कोड है वही डालेंगे, आप यहाँ कोई गलती नहीं करेंगे। और उसके बाद आपको एक अपना कॉन्टैक्ट नंबर देना है, जो भी आपका कॉन्टैक्ट नंबर है। ये देने के बाद जो है आप एक अल्टरनेट कॉन्टैक्ट नंबर दे देंगे अगर आपके पास है, अगर नहीं है तो आप जो है इसे ब्लैंक छोड़ देंगे। और उसके बाद जो है आपको एक ईमेल एड्रेस देना है, आपका जो भी ईमेल एड्रेस है वो देंगे जेन्युइन जो चालू रहता है। तो आपको यहाँ जो है ईमेल एड्रेस देने के बाद आपको एक बार रीटाइप ईमेल एड्रेस करना होगा और उसके बाद फिर आपको नियरेस्ट रेलवे स्टेशन देना होगा। आपका जो भी नियरेस्ट रेलवे स्टेशन है वो देंगे। और उसके बाद जो है आप रिटन टेस्ट का जो एग्ज़ाम आप जो लेने वाले हैं सेंटर वो कहाँ, दो ऑप्शन आपको मिलेगा, एक बेंगलुरु मिलेगा और एक न्यू दिल्ली मिलेगा। जैसे मैं बेंगलुरु ले रहा हूँ तो बेंगलुरु पे क्लिक कर दूंगा और करने के बाद जो है उसके बाद फिर मैं नेक्स्ट स्टेप पे क्लिक कर दूंगा। तो जैसे ही नेक्स्ट स्टेप पे क्लिक करते हैं तो यहाँ अल्टरनेट जो कॉन्टैक्ट नंबर है ये ब्लैंक है, यानी इसमें मैंडेटरी है, आपको देना होगा। तो आप यहाँ कोई और अल्टरनेट नंबर डाल सकते हैं, यानी ये सेम नहीं होना चाहिए जो पहले डालेंगे। तो मैंने एक अल्टरनेट अल्टरनेट नंबर भी डाल दिया है। और उसके बाद आप जब जैसे ही नेक्स्ट स्टेप पे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद जो है यहाँ डिटेल आ जाएगा। आपको अपना जो है डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट कर लेना है, आपका जो भी डेट ऑफ बर्थ है।
तो मैंने अपना यहाँ डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट कर ली है और उसके बाद आपको जो है सिलेक्ट क्वालिफिकेशन एग्ज़ाम आप देना, आप कौन आपने जो ग्रेजुएशन करी है, ग्रेजुएशन आर्ट्स में करी है, साइंस में करी है या फिर कॉमर्स में करी है, आ, या फिर आप यहाँ देख लेंगे किसमें आपने ग्रेजुएशन करी है। जैसे मैं आर्ट्स में मैंने किया है तो मैं यहाँ आर्ट्स दे देता हूँ। उसके बाद डिग्री या कोर्स का नाम जो है यहाँ आप ग्रेजुएशन ही दे देंगे। उसके बाद जो है आप यहाँ आपने जिससे ऑनर्स करी है वो आप यहाँ डाल देंगे। अगर आपने पॉलिटिक्स से करी हो, हिस्ट्री से करी है तो वही यहाँ जो है आपको यहाँ फिल करने होंगे। उसके बाद आपको यूनिवर्सिटी के नाम डालने होंगे। जैसे मैंने पटना यूनिवर्सिटी से करी तो पीयू पटना यूनिवर्सिटी मैंने डाल दिया। आपको फुल नाम लिखना है। और उसके बाद फिर जो है आपका जो ग्रेजुएशन जो आपने पास करी है उसका डेट क्या है तो आप यहाँ वो डेट फिल कर देंगे। डेट फिल करने के बाद जो है टोटल मार्क्स आपका कितना था, जैसे मैं एग्जांपल के तौर पे बता रहा हूँ 500 और इसमें जो है 320 अंक मिले हैं। और उसके बाद जो है आपको यहाँ क्लास और डिवीज़न सेलेक्ट करना होगा। जैसे मैं फर्स्ट हूँ, फर्स्ट पे क्लिक कर दूंगा। और अगर आप फर्स्ट नहीं है, आप जो अदर है तो फिर आप जो अदर देन फर्स्ट कर देंगे। उसके बाद आपको दसवीं के डिटेल देने होंगे कि आपने जो दसवीं पास करी है वो कौन सा बोर्ड से करी है, और जो है month and year of passing, आपको पासिंग का मंथ और ईयर देने होंगे। उसके बाद जो है आपको परसेंटेज देने होंगे कि आपने कितने परसेंटेज गेन करी है। और उसके बाद अगर आपने कोई डिप्लोमा या कंप्यूटर एप्लीकेशन फॉर्म जो है कोई डिग्री ली है तो यहाँ यस करेंगे, नहीं तो नो रहने देंगे। उसके बाद यहाँ आप ऊपर में आप यहाँ देख सकते हैं, एक मिनट, यहाँ आपसे यहाँ जो है आपसे पूछा जा रहा है कि आपने जो कोर्स का जो ड्यूरेशन था, जो समय था, उसी के अंदर आपने डिग्री प्राप्त करी है या फिर जो आपको कोई बैक वगैरह लगा है। और आपने समय सीमा पे ही जो है कोर्स को जो है पूरा किया है तो यहाँ आप जो है नो ही रहने दें। और अगर आप में जो है आपने कोई एक्स्ट्रा टाइम लिया है या फिर जो आपको बैक लगा है तो यहाँ यस करके जो आपको यस कर देना है आपको सिर्फ। उसके बाद यहाँ पूछ रहा है कि क्या आपके पास जो है कंप्यूटर एप्लीकेशन का डिप्लोमा है, अगर है तो यस करेंगे, नहीं तो नो करेंगे। उसके बाद आ, आपके पास जो है कंप्यूटर प्रोग्राम में निपुण है, आपने जो है कंप्यूटर प्रोग्राम आप जानते हैं इसके बारे में, अगर जानते हैं तो यस करेंगे, नहीं तो नो रहने देंगे। उसके बाद क्या आपके पास 25 शब्द प्रति मिनट की गति है, यहाँ पूछ रहा है, अगर आपके पास है तो यस करेंगे, नहीं तो नो करेंगे। और उसके बाद क्या आपके पास अंग्रेजी टंकन का ज्ञान है, अगर है तो यस करेंगे, नहीं तो नो करेंगे। तो यहाँ जो है आपको यहाँ जो है इन दोनों पे आपको यस का टिक कर देना, क्योंकि इसमें जो है टाइपिंग मांगा गया है। तो अगर नहीं भी है तो आप जैसे ही रिटर्न एग्जाम दे के आएंगे तो इसका जो है प्रैक्टिस करेंगे और ये सीख लेंगे। और जैसे ये सब करने के बाद जो है आपको सिंपली नेक्स्ट स्टेप पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ आप देख सकते हैं सारा डिटेल जो है फिल करने के बाद कुछ इस प्रकार से आएगा। और आप यहाँ जो है एक बार अपना सारा डिटेल चेक कर लेंगे। एक मिनट, आप यहाँ जो है आ, सारा डिटेल एक बार चेक कर लेंगे कि आपने कोई गलती तो नहीं करी है। और उसके बाद यहाँ आप जो है सारा अपना जितना भी आपका क्वालिफिकेशन एग्ज़ाम का डिटेल है सारा चीज़ जो है यहाँ मेंशन क्या रहेगा। और यहाँ करने के बाद जो है आपको यहाँ जो है सबमिट का बटन बटन दिख रहा है, तो आप जो है सबमिट पे क्लिक कर देंगे। सबमिट पे क्लिक करने के बाद जो है आपको अपना यहाँ रजिस्ट्रेशन आईडी मिल जाएगा। यहाँ आप देख सकते हैं आपका यह रजिस्ट्रेशन आईडी है, इसे संभाल के रखेंगे। और उसके बाद जो है आ, पोस्ट नंबर आप देख सकते हैं जीरो वन है। और उसके बाद आपके ऑप्शन बल, उसके बाद अगला जो ऑप्शन है पेमेंट का, तो मेक पेमेंट पे जैसे ही आप यहाँ क्लिक करेंगे तो आप जो है अगले स्टेप पे पहुँच जाएंगे पेमेंट के लिए। और पेमेंट आप जो है जिसके माध्यम से करने चाह करना चाहते हैं उस हिसाब से जो आप अपना यहाँ पेमेंट कर सकते हैं। तो ये जो है कोई जेन्युइन कैंडिडेट का नहीं है, मैंने सिर्फ इसे जो है आप लोगों को आवेदन करके दिखाया है। तो इसी प्रकार से आप जो है ऑनलाइन आवेदन करेंगे। और मैंने जो है मैं इसे पेमेंट करके नहीं दिखा सकता क्योंकि ये जो है मैंने किसी का फॉर्म नहीं भरा है। तो आप लोग यहाँ से सिंपली जो है यूजर आईडी अगर आप नेट बैंकिंग से करना चाहते हैं या फिर जो है डेबिट कार्ड क्रेडिट कार्ड से करना चाहते हैं उस हिसाब से करके जो है आप यहाँ से जो है पेमेंट कर सकते हैं और अपना एप्लीकेशन जो का जो रिसीविंग है वो डाउनलोड कर सकते हैं। और उसके बाद जो है यहाँ आप अपना रजिस्ट्रेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ और उसके बाद जो है आपको कैप्चा फिल कर जो है अपना एप्लीकेशन को प्रिंट कर सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो में इतना ही। इसरो से रिलेटेड कोई भी अपडेट आता है सबसे पहले चैनल पे बताया जाएगा।